Welcome back everyone. Today we will continue with second chapter of 9th class geography, that is physical features of India. तो लास्ट लेक्चर में जो हम डिस्कस कर चुके हैं अब तक, जो आपके Physical features हैं इंडिया के, उनके बारे में हम डिस्कस कर चुके हैं, हिमालयन माउंटेन्स के बारे में, नॉर्दर्न प्लेन्स के बारे में और पेनिनसुलर प्लेटू के बारे में। ठीक है, तो हमने लास्ट में डिस्कस की, डिस्कस किया था कि आपका जो ये पेनिनसुलर प्लेटू वाला जो रीजन है, प्लेटू है, डेक्कन प्लेटू है, उसके दोनों साइड पे आपके ये वेस्टर्न घाट और ईस्टर्न घाट वाले पोर्शन है। ठीक है, तो ये घाट जो हैं आपके, in this video we will discuss about these Ghats. ठीक है, आपका ये ईस्टर्न साइड पे ईस्टर्न घाट और वेस्टर्न साइड पे वेस्टर्न घाट, तो इन्हीं, इनकी डायरेक्शन के अकॉर्डिंग ही इनका नाम रखा गया। So both western and eastern Ghat lie west and east of, of the Deccan plateau respectively. तो वेस्ट एंड ईस्ट दोनों नाम के अकॉर्डिंग ही, डायरेक्शन के अकॉर्डिंग ही दोनों इसके तरफ, दोनों तरफ पाए जाते हैं। सो व्हाट इज घाट? घाट होता क्या है? घाट बेसिकली क्या होता है, मराठी टर्म में जो है माउंटेन को कहा जाता है। ठीक है, और यहाँ पे घाट का मतलब क्या होता है कि घाट जो माउंटेन रेंज होती है उसकी ऊपर वाली चोटी तो उसको तो पीक कहते हैं, लेकिन जब उन दो के बीच में कोई रास्ता बच जाता है तो उसको घाट कहते हैं, वो एरिया रीजन होता है। तो ये पूरे जो हमने देखा है कि आपका साउदर्न साइड में आपकी ये माउंटेन रेंजेस हमें जो है दोनों साइड एक तरीके से माउंटेन्स, छोटी-छोटी पहाड़ियाँ हमें देखने को मिलती हैं, तो इन्हीं को घाट कहा गया है। ठीक है, मराठी टर्म में पहाड़ी को ही, पहाड़ को, माउंटेन को घाट कहा जाता है। So both the Ghats have some distinctive features and differentiating points. तो इन दोनों के जो हैं, दोनों हैं तो ल-, उसके लगातार प्लेटू के लगते हुए, बट दोनों के जो हैं अपने अपने अलग-अलग फीचर्स हैं, तो उन्हीं के बारे में डिस्कस। सो वेस्टर्न घाट्स में क्या देखते हैं हम कि continuous and can be cross through passes only. तो ये कंटिन्यूअस है और पासेस के थ्रू ही क्रॉस किए जा सकते हैं, बट जो आपका ईस्टर्न घाट वाले हैं वो डिसकंटिन्यूअस हैं और इरेगुलर और डायसेक्टेड बाय रिवर्स, तो क्योंकि उनको बीच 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 में रिवर्स के द्वारा काटा गया है। देखिए यहाँ पे आपके जो वेस्टर्न घाट है आपके कंटिन्यूअस हैं, तो इनमें जो पासेस होते हैं, दर्रे होते हैं निकलने के लिए, सिर्फ उन्हीं से इनका रास्ता क्रॉस किया जा सकता है। ठीक है, बट जो आपके हम ईस्टर्न घाट देखें, ये ईस्टर्न घाट है, ठीक है, ये इरेगुलर है, देखिए यहाँ पे बीच बीच में कटे हुए हैं, टूटे हुए हैं, तो और कौन रिवर्स के द्वारा काटे गए हैं। देखिए ये रिवर्स आपकी आ रही हैं जो रिवर इन्हें काट के अलग अलग बनाती है, तो ये दोनों में डिफ्रेंशिएशन है घाटों में। आफ्टर दैट ईस्टर्न जो आपके वेस्टर्न घाट है वो हायर देन द, किससे हायर है आपके ईस्टर्न घाट से। ठीक है, ये आपके देखिए ईस्टर्न घाट जो है higher than eastern Ghat, western Ghat, sorry west side वाले आपके पोर्शन जो है वो ईस्टर्न से हायर हैं, और एवरेज एलिवेशन जो है इनकी 900 टू 1600 मीटर है। बट एवरेज एलिवेशन जो है आपकी ईस्टर्न घाट्स की वो है आपके 600 मीटर ओनली।
यहाँ पे देखिए, हमने देखा कि आपकी जो हाई ये वाले वेस्टर्न वाले घाट हैं और ईस्टर्न वाले घाट हैं, आपकी रिवर का फ्लो किस साइड है? देखिए रिवर आपकी फ्लो करके इस साइड जा रही है, ठीक है, बे ऑफ बंगाल में गिर रही है, आपकी डायरेक्शन इस साइड है, ठीक। तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि जो आपके वेस्टर्न घाट की हाइट है वो ज़्यादा है ईस्टर्न घाट की हाइट के मुकाबले। ओके, इसकी एवरेज हाइट तो 900 टू 1600 मीटर है, ठीक है, और इसकी आपकी 600 मीटर है, तो हिमालयन माउंटेन्स के मुकाबले तो काफ़ी ज़्यादा कम है यहाँ पे, ठीक है। ईस्ट जो वेस्टर्न घाट हैं आपके, अब वो कहाँ से स्ट्रेच करते हैं? Stretch from Tapi to south of Nilgiri, ठीक है, तापी रिवर से नीलगिरी हिल्स तक हैं आपके वेस्टर्न घाट। और आपके जो ईस्टर्न घाट हैं वे करते कहाँ से? Mahagiri valley to Nilgiri, Nilgiri hills तक ही आपके ये भी फैल। ये देखिए यहाँ पे तापी रिवर से आपका जो है, तापी रिवर से लेकर नीलगिरी हिल्स हैं जो यहाँ पे, ठीक है, नीलगिरी हिल्स तक आपके वेस्टर्न घाट है। ओके, और या आपका यहाँ पे महानदी से लेकर और फिर नीलगिरी हिल्स तक ही आपका जो है, नीलगिरी हिल्स तक की एंडिंग पॉइंट तक ही आपका ये फिर ईस्टर्न घाट फैले हुए हैं, ठीक है, Tapi to Nilgiri, Mahanadi to Nilgiri. So आपके वेस्टर्न घाट जो है कॉज ओरोग्राफिक रेन, तो ओरोग्राफिक रेन के बारे में भी हम डिस्कस करते हैं अभी। और जो है आपकी इसमें highest and progressively increase from north to south, highest peak Anamudi, Anaimudi है जो 2695 है इसकी तो वेस्टर्न घाट की, और बढ़ती हुई जाती है हाइट इसकी। और हाईएस्ट पीक जो ईस्टर्न घाट की है आपकी वो महेंद्रगिरी है, ठीक है, 1501 मीटर है आपकी ये नियर। ओके, और शेवरॉय हिल्स और Javadi hills are located in the south east of it, और जो शेवरॉय हिल्स और जावाड़ी हिल्स हैं वो इसके साउथ में लोकेटेड हैं, ठीक है, वे ईस्टर्न घाट के। देखिए हमने जो अभी ओरोग्राफिक रेन जो वेस्टर्न घाट कॉज करता है, कैसे करता है? ओरोग्राफिक का मतलब क्या होता है कि जब आपका विंडवर्ड साइड ये होती है, मतलब जब आपका कितनी हाइट देखी हमने, near about two and half kilometre है यहाँ पे वेस्टर्न घाट पे। Okay, so two and half kilometre है, तो इसका मतलब क्या हुआ, जो आपका मानसून आता है इस साइड से वो हाइट पे आने के बाद आपका, एक सेकेंड इधर देखिए, आपकी ये मान लिया यहाँ पे पहाड़ है ऊंचा, अब जो मानसून आपका हमें पता है इस साइड से आपका चल के आता है, ठीक है, मानसून जो अपने साथ पानी लेके आता है, विंड पानी लेके आएगा तो वो हाइट पे यहाँ से टकरा के ऊपर चढ़ेगा, तो विंडवर्ड साइड होती है, ठीक है। तो विंडवर्ड साइड पे जब क्या होता है, बारिश कैसे होती है आपकी, जब जो गर्म पानी हवाएं अपने साथ पानी जल वाष्प लेके आती हैं, वाटर वेपर्स लेके आती हैं, और जब वो हाइट पे चढ़ने लग जाती हैं आपकी हाइट के ऊपर जब चढ़ती हैं, ऊपर की तरफ मूव करती हैं, तो क्या होता है, वो जो वाटर वेपर्स का टेम्परेचर यानी एटमॉस्फेयर का टेम्परेचर गिरने लग जाता है और वाटर वेपर्स आपकी वाटर में कन्वर्ट हो जाती हैं। तो इसी को ओरोग्राफिक रेन बोलते हैं आपका, ठीक है। तो ये आपका वेस्टर्न घाट की हाइट ज़्यादा है तो इसीलिए आपका जो है यहाँ पे ओरोग्राफिक रेन डेवलप होती है। और इसके बाद हमने देखा था यहाँ पे इसकी हाइट है जो north to south Western Ghat की बढ़ती जाती है हाइट, ठीक है, रिस्पेक्टिवली। और हाईएस्ट पीक इसकी जो अन्नाईमुड़ी है वो यहाँ पे है, ठीक है। अन्नाईमुड़ी इसकी हाईएस्ट पीक यहाँ पे आपको ये मैप के लिए भी याद रखना है, ठीक है। अन्नाईमुड़ी आपकी हाईएस्ट पीक 2695 मीटर पीक इसकी इस एरिया में पड़ती है, ओके। और आफ्टर दैट जो आपकी नीलगिरी हिल्स की हाईएस्ट पीक है वो 1501 यानी कि near about one and half kilometre, वो आपकी महेंद्रगिरी हिल जो उड़ीसा में है वो आपकी नियर अबाउट यहाँ पे पड़ती है, ठीक है। और इसके जो इसके आपके ईस्टर्न घाट के साउथ में कौन सी आपकी वो पड़ती है, शेवरॉय और जवाड़ी हिल्स, और इस रीजन में पड़ती है, ठीक है। तो ये आपका था डेक्कन प्लेटू के दोनों साइड वेस्टर्न और ईस्टर्न घाट वाले पोर्शन, ठीक है। आई होप आपको ये सारा समझ आया होगा, इतना ज़्यादा मुश्किल तो था नहीं। बाकी if you are having any kind of doubts you can ask. और नेक्स्ट टॉपिक में जो है हम इसका डेजर्ट, इंडियन डेजर्ट के बारे में कवर करेंगे।